नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। बिहार में अब महागठबंधन की सरकार है, ऐसे में बीजेपी लगातार सरकार पर हमलावर है। इसी क्रम में आपको बता दें कि बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने आज जगदानंद सिंह के बेटे यानी कि मंत्री Sudhakar Singh पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं और यह तक कहा कि Sudhakar Singh ने 12 करोड़ का गबन किया है, ऐसे में उन्हें मंत्री पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। इसी को लेकर जब आज हमने मंत्री Sudhakar Singh से बात की तो उन्होंने क्या कुछ कहा है, पहले आप वो सुने।
आश्चर्यजनक है, यह आरोप 2013 से है और विवाद का विषय 2022 में बनाया जा रहा है। और जब विवाद बनाया जा रहा है तो यह केवल ईर्ष्यावश बनाया जा रहा है, अन्यथा 2020 का चुनाव जिसके खिलाफ हम भारतीय जनता पार्टी का हम लड़ रहे थे चुनाव, तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने तो इस आरोप को इलाके में कहना चाहिए था कि ये आरोपी है इसलिए इनको मतदान मत करिए, या अगर कहे भी तो भी जनता ने मुझे चुनने का काम किया, क्योंकि जनता को विश्वास था कि हमने ऐसा काम नहीं किया है। हम जो इस राज्य के भीतर जो रोजगार के मैंने अवसर पैदा किया था, जो मेरे अभियान से भारतीय इतिहास में किसी एक राज्य के भीतर इतने बड़े अवसर किसी ने नहीं पैदा किया, यह बात इलाके के लोग जानते थे, इसीलिए विपरीत परिस्थितियों में मुझे जिताने का काम किया था। अन्यथा जो परिस्थिति थी उसमें हमको चुनाव नहीं जीतना चाहिए था। मेरे प्रतिस्पर्धी और मेरे समर्थक भी कहते थे कि 20-25 हज़ार से ज़्यादा वोट नहीं मिलेगा, लेकिन हमने कहा था हम चुनाव जीत रहे हैं, चुनाव जीतेंगे, क्योंकि हम उन लोगों के लिए काम किए थे जो सड़कों पे आके नहीं कहते कि हम वोट किसको देंगे, लेकिन उनके दिल में था कि मेरा नेता चुनाव लड़ रहा है, इसको चुनाव जिताना है, चाहे हारे चाहे जीते, मतदान इसी को करेंगे, हम दूसरे को नहीं करेंगे। और इसी विश्वास पर हम चुनाव लड़े और चुनाव जीते भी। उस चुनाव जीतने के बाद भी मेरे साथ क्या हुआ पूरा बिहार जानता है। तत्कालीन कलेक्टर हमारे सर्टिफिकेट को छीनने के लिए अथक प्रयास किया। मैंने कहा भी था कि इलेक्शन कमीशन जांच करे कि उस समय के जो कलेक्टर थे उनके मोबाइल पर किन किन लोगों ने टेलीफोन किया था और कॉल डिटेल के जरिए समझ में आ जाएगा कि मेरे सर्टिफिकेट छीनने के प्रयास हुए थे कि नहीं।
तो आपने साफ तौर पे सुना, जहां एक तरफ बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने मंत्री Sudhakar Singh पर कई गंभीर आरोप लगाए, जिसका जवाब आज Sudhakar Singh ने दिया है और यह तक कह दिया कि अगर मेरे ऊपर कुछ आरोप रहता तो मेरे विधानसभा की जनता मुझे जीतकर बिहार विधानसभा नहीं भेजती। अब देखने वाली बात यह होगी कि जिस तरह से सुशील कुमार मोदी ने कई गंभीर आरोप लगाए थे, जिसका जवाब Sudhakar Singh ने दिया है, तो ऐसे में अब बीजेपी के तरफ से क्या कुछ जवाब निकल कर आता है। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।